नमस्कार स्वागत आपका नियूस्वाल इंडिया में आपके साथ मैहू पारूल जागी हातरस में जनपत नियाधी श्रीमती मृदुला कुमा के निर्देशन में लोक अदालत का आयोजन किया गया बतादे इस दोरान हातरस जुला नियाधी श्रीमती में चल रही लोक अदालत में 20,000 से ज्यादा मामलों को निवारं के लिए सुना गया साथ ही लोक अदालत में आए मामलों को सुला समझाता करनिस्तारन उनका किया गया जुन पर नियाए धीश ने बताया कि सभी मामलों को निशुलक सुना जाएगा और इसे समझाते के बाद किसी भी नियायाले में इसे नहीं डाला जाए सकेगा तो हातरस में इस लोक अदालत का आईज़ुन किया गया जिसमें निशुलक 20,000 से जादा मामलों का निवारण किया गया है जैसा कि आपकी जानकारी में है, इमानी उच्छी नियाले, उच्छी तर नियाले के इन्य देशी में, इराश्टी लोग अदालत का है, जोन आज 11-21 को किया जा रहा है, इसमें हमारी लगवग 20-25 जार लोगों का पाइदा होगा, और सिविल, मोटर दोगटना के केसिज, वेवाय केसिज, श्रमिक वार, बैंक रिकवरी, किरायदारी संबंदी, वन विवाद, ये इस सरे के लगवग 21-22 प्रकार के केसिज का निस्तारण आज किया जा रहा है, और सबसे महित्पून बात ही है, कि निया इसमें नहीं होता है, और जो भी पार्टी आके अपना प्रात्ना पत्र देके, समझोते हैं कि अजार पर अगर मुकदमा अपना खतम कराना चाहता है, तो उसे किया जाता है, और हमारे सभी अधिकारी गड़ और टीम सभी लगी हुई है, कि अधिक से अधिक वादों का निस्तारण करके, ये रा सीतापुर में स्वास्तव भाग के बड़े बड़े धारशाई होते हैं, दरजल जिला स्पतार में अतिरिक्त बैट की विवस्ता नहीं की गई है, और साथ ही बता दें कि जन्पत में लगाता वारल बुखार कप्टा को बढ़ता ही जा रहा है, गाउं से लेकर शेहर तक व वारल बुखार और जेंगू मलेरिया से लोगों के अंदर दहशत बैट गई है, और इस खतानाग बिमारी से किसी के परिवार में दो बच्चे तो कहीं तीन लोग बिमार पड़े हुए हैं, जिले में कई लोगों ने अपनी जान भी कवा दी है, ऐसा ही मामला जिला स्पता में देखने को मिला, जहां चिल्रन बॉड में बेद फुल हो गए हैं, और हालात ये हैं कि बच्चों को बेंच पर भरती कर उनका इलाज किया जा रहा है, तो वहीं मरीजों के परिशनों का कहना है कि इलाज कराना है, फिर कैसे भी हो, तो इलाज हम करा कर ही रहेंगे, तो बच्चों का इलाज कराने के लिए हर कोई बेड की लिए इंतजार करता हुआ नजर आ रहा है। बारावनकी में डकैतों के होसले इतने बुलंद है कि पुलिस का एक बाल खتم साखोता नसला रहा है देरवाज जिले की देवा कोटवाली इलाके में डकैतों ने एक घर पर धावा पोल दिया और रिज्वरान परिवार की दो महिलाओं और दो पुर्शों पर तावर तोड लाठिया बरसाई गई जिसमें एक व्रद महिला की मौके पर मौत हो गई वहीं तीन लोग गंभी रूप से घायल हो गए जिन एलाज के लिए जिलास्पताल में भरती करा दिया गया है सीतापुर का ये पूरा मामला है जहां पर बेखौफ बदमाशों ने तांडव मचाया है और ऐसे में जो है ब्रद महिला को मौत के खाट उन्होंने उतार दिया है जैनपत बारवंखी में थाना देवा छेतर में एक मुझीदपूर से कुर गाउं में एक गाउं के बाहर एक मकान थे जहां पर रात में तीन चार बज़े के आसपास कुछ लोग उसके आए जिसमें इन लोगों ने घर में जो सोई हुए लोग थे एक ब्रद महीला चंद्रावती और उसके लड़के और दो लड़के और उसकी बहू इन तीनों को मारा लिप्टिस के डंडे से मारा और उसके बाद घर में लूप पार किया इस मार पीट के वज़ा से जो चंद्रावती जी थी थी उनकी मृत्य हो गई और तीन लोग घाल है जिनको हास्पिकल भे जा गया है इसमें एक बच्ची है जिसने पूरा डिटेल इन्फामेशन दी है और बहुत सारे कलू हाथ लगे हैं इसमें तीन टीमें बनाई गई उस लगा करके इसको जल से जल वर्काउट किया जाएगा जो भी अपराधी है उनके ख्राव सटिकार परकी जाएगा है उत्रप्रदेश में फिर एक बार अपराध ने अपनी रफ्तार पकड़ी है दरसल यहां पराधियों में कानून और पुलिस का भैख खतम हो चुका है अभी कुछ समय तक उत्रप्रदेश में कानून के डर से खोद थाने पहुंचकर आत्म समर्पड करने वाले अपराधियों की तवाम तस्वीरे देश भर के लोगों ने देखी थी बैतर कानून विवस्ता के लिए योगी सरकार की चम कर तारीफ हुई लेकिन यहां फिर से अपराधी बेलगाम होते नज़र आ रहे हैं ऐसी ही एक खबर संबल जनपत से आई है जहां रचपुरा थाना इराके में देवराध पुरानी रंजिश के चलते सस्वराल में रह रहे ग्रामीन की गोली मार कर खत्या कर दी गई ग्राम प्रदान की सूचना पर पहुची पुलिस ने शब को कबजे में लिया और जाश परताल शुरू कर दी है वहीं घटना की सूचना पर पुलिस अधिक्षक, चक्रेश, मिश और अन्य अधिकार्यों ने मौके का मुएना किया और स्पी ने घटना के खुडासे के लिए चार टीम लगाई है ये घटना उस समय कुई जब ग्रामीर अपने भाई और सालों के साथ खेत पर गया था और वहाँ उसकी गोली मार कर खत्या कर दी गई तो यूपी में अपराद जो है वो रफ्तार पकड़ता वो नसर आ रहा है अपराद का ग्राफ लगाता यूपी में बरतत चला जा रहा है ऐसे में पुरानी रंजिश को लेकर संभल में दबंगो ने जो है ये घटना को अंजाम तिया है और ग्रामीर की कोली मार कर खत्या कर दी है थाना रजबुरा के अंतरगत ग्राम निवरा से एक व्यक्ति इस्यूमर 35 वर्ष है नाम लाला राम का शव आज एक खेट से बरामत किया गया है सुजना प्राप्थों ने पुलिस के दौरा पहुँचकर पंचनाव और पोस्ट मार्टम की कारिवाई कराई जा रही है यह व्यक्ति ग्राम अकवर्पुर थाना गुन्नौर का रहने वाला था तथा ग्राम निवरा में अपने सस्वादी जनों के साथ में रह रहा था ग्यात हुआ है कि यह स्वयम एक मर्डर के मामले में जेल गया था और बेल पर पिछले कुछ समय से बाहर आया था और उसके बाद से अपने सुस्राल में रह रहा था मौके पर सभी पक्षों की जांच की जा रही है सभी एंगल्स को खंगाला जा रहा है सर्दलांस वो एसोजी की वदद से इसका जंदी अनावरण करने के लिए चार टीमें लगाई रही है सिदार्त मगर में बार से लोगों के फसल पर ज्यादा सर देखने के लिए मिल रहा है बार पर भावेश शेत्रों में धान की फसल पूरी तरह से बर्बाद हो गई है और हाला ये हैं कि दूर दूर तक फसल नहीं दिख रही है फसल पर आस लगाए बैचे किसानों की आस अब पूरी तरह से बर्बाद हो गई है दर्जल किसानों की रोजी रोटी छीन ली वहीं किसानों का कहना है ना ही प्रसाशन देखने वहाँ पर पहुंचा है और ना ही स्थानिय ने था पेड़ित किसानों से मिलने पहुंचे हैं और ऐसे में पेड़ित किसानों का कहना है कि सरकों पर पानी था लेकिन प्रसाशन देखने तक नहीं आया और नहीं प्रसाशन द्वारा लाब ही मिला और ऐसे में किसी तरह से जीवन ग्यापन कर रहे ये किसान जो है वो बार से पूरी तरह से बर्बाद हुई फसल से परिशान है ऐसे में किसानों की कमर तोड़ दी है इस बार ने और किसान खीती करकर अपना पालन पोशन करता है लेकिन किसानों को क्या पता था कि बार आजान से उनकी सारी फसले इस तरह से बर्बात हो जाएंगी और तरह तरह से खीती करते हैं और ऐसे में जीवन ग्यापन की किसान करते हैं लेकिन उसके बावजूद भी इस तरह से बार्ट से उनकी खीती पूरी तरह से उनकी फसले बर्बात हो गई हैं वहीं सिदार्टनगर पेट में आ गए थे ऐसे में बार से ज़्यादा तक गरीब परिवार को ही नुकसान पहुंचा है लोग पानी में जो है गुजरने को मजबूर हैं और ऐसे में फसले पूरी तरह से पानी में बरबात हो चुकी हैं किसान सरकार से गोहा लगा रहे हैं कि फसलों का मुआफ़ा उन्हें दिया जाए लेकिन अभी तक कोई भी उनकी सुनने को तयार नहीं है और हमारा खाली नहीं पूरे गाउं की लोगों का जो है नुकसान हुआ प्रतासान अभी तक आप लोगों के बीच में आई है हमारे बीच में अभी हम लोगों के बीच में प्रतासान आई है ना तो कोई सरकारी करमचारी आया है ना तो यहां के बीधाय के लिए है कि आप आपके क्या उमीद है कि सरकार से हमारी उमीद है कि सरकार हम लोगों का कुछ ना कुछ मौज़र देगा उसी के भरोसे पर हम लोग ठीके हुए है और क्या नाम है कम से कम पांच रिकड की खेती थी कुछ भी नहीं बचा रख जगें घल खतम पॉड़र बहुत सारे नुक्सान हुए है प्रसासन द्वारा क्या सुभधा मिला है एक पैसे का सुभधा नहीं मिला है ना तो अभी कोई आया है काओ में किसी चीज का हाल चाल लेने की क्या है क्या नहीं है पिर सिर्फ पतासरे में बैठे है कोई आया लेकर अभी तक कोई आया नहीं राकेश ट्रिकेट नॉइड़ा पहुँचे जहां उन्होंने जुलादिकारी सोहास लवाई को समानत किया और फूलों का बुके भेट कर उनकी जीत की शुब कामनाय उन्हें दी साथी राकेश ट्रिकेट ने डियेम सोहास लवाई को देसी घी भी भी भेट किया वहीं राकेश ट्रिकेट के साथ तरजनों कार्यकरता भी वहाँ पर मौझूद रहे और सभी ने पहरा उलम्पिक में पदक जीतने पर डियेम को शुब कामनाय दी तो बता दें तस्वीरे देख सकते हैं किस तरह से राकेश ट्रिकेट ने गौतम बुद नगर जिले को सम्मानित किया और ऐसे में सोहास लवाई के लिए शुब कामनाय उन्होंने दी देसी घी उन्हें भेट किया और बुके देकर उनको सम्मानित किया ग्रेटर नॉइडा में बारिश ने एक बाग फिर से दादरी नगर पालिका के दावों की पोल खोल कर रखती है दरसल पता दें कि दादरी कस्वे में जगा जगा पर जल जमाफ हो गया और ऐसे में जल जमाफ के बाद लोगों को आने जाने में समस्याओं का सामना करना पड़ रहा है वहीं नगरपालिका के अधिकारियों और करंशारियों के बड़े बड़े दावे और वादो और काम धरातल पर फेल होता दिख रहा है ऐसे में बारिश के थाना परिसर और अन्ने जगाहों पर जलभराव से जनता परिशान है तो तस्वीरे आप देख सकते हैं किस तरह से बारिश ने दावी नगरपालिका की पोल खोल कर रखती है जलजमाव से लोगों की समस्या बढ़ गई कल पूरे दिन लगातार दिली अन्सियार और रासपास के लाकों में जिस तरह से बारिश होई उसने कई जगा पर जलजमाव के स्थिती बना दी थी और ऐसे में आम लोगों को किस तरह की परिशानी होई ये तस्वीर उनकी बानगी या तस्वीरों में साथ तोर पर देखा जा सकता है किस तरह से इस पानी से गुजर कर आम जनता जो है वो परिशान होकर गुजर रही है गुजरात में विधानसवा चुनास से लगबर 15 महीने पहले श्रनिवार को राज्जे के मुख्य मंत्री विजरुपानी ने अपने पत से स्तीफा दे दिया विजरुपानी पिछले 6 महीनों में खटाय जाने वाले बीज़ेपी के चौथे मुख्य मंत्री बन गए है ऐसे में गुजरात से पहले उत्राखांड और करनाटक में भी बीज़ेपी पिछले 6 महीनों में तीन मुख्य मंत्री बदल चुकी है विजरुपानी अब चौते मुख्यमंत्री है और इससे पहले कब-कब बीजेपी ने अपने मुख्यमंत्रीों को बदला है और उनकी जगा किने मुख्यमंत्री बनाया है इस रिपोर्ट में देखिए बीजिपी ने मार्च में उत्राखंड की तद कालीन मुख्यमंत्री द्रवेन सिंग्रावत की जगा लोगसबा सदस्य तीरत सिंग्रावत को मुख्यमंत्री बना दिया था जुलाई में मुख्यमंत्री बनाए जाने की चार महीने बाद ही तीरत सिंग रावत को भी हटा धिया गया और दो बार के विधाया खुशकर सिंग धामी को मुख्यमंत्री पत की जिम्पदारी देनी गई उत्राखन के बाद बीच पीरे कनाटक में बीएस यदियूरप्पा को हटा कर बीएस बोवई को मुख्यमंत्री की कमान सौबती पाटी के एक नेता ने गावा किया कि राज्चे में नया नेतरतु लाने के लिए गुश्राथ और कनाटक के मुख्यमंत्री और उनके पेटे के खिलाब भारी नाराज़गी थी इसी तरह गुश्रा तिकाई में पाटी के एक वर्ग द्वारा रुपानिक को खटाए जाने की मांग की गई थी जिसमें कहा गया था कि उनके नेतरतु में अगले साल के राज्चे चुना जीतना मुश्किल होगा वही उत्राखन में मुख्यमंत्री तुर्वेन सिंग रावत को एक नया चहरा लाने के लिए बदल दिया गया था गुजरात के एक पार्टी नेता ने कहा कि पार्टी में एक वर्ग से मुख्यमंत्री बदलने की चर्शा और मांग की गई थी लेकिन किसी को उम्मीद नहीं थी कि इस तरह से खबर आएगी और हमें नहीं पता था कि स्थीपा सौपने के बाद इसकी घूशना की चाएगी गुजरात में मुख्यमंत्री के स्थीफे से पहले कोई खास कतिविदी देखने को नहीं मिली और अचाना की उनका इस स्थीपा देखने के लिए मिला वही दूसी और मार्च में रुवेन सिंग रावत की जगा लेने से पहले बीज़ेपी ने राज्जे में दो सदस्यों को भीजा था जिसमें 36 गर के पूर्ट मुख्यमंत्री रमन सिंग भी शामिल थे ताकि वो प्रतिक्रिया एकत्रित कर सके और इसी तरह तीरज सिंग रावत को बदलने से पहले भी बीज़ेपी के कीनरिय नेतरुत ने उन्हें राष्ट्री राजज़ानी बुलाया था और उन्हें प्रतिक्रागात की थी यह दियूरप्पा ने जुलाई में अपनी सरकार के दो साथ पूर्य खोने के बाद स्तीफ़ा दे दिया था तो एसे में बीज़ेपी ने तीन चे महिने के अंदर तीन राज़जों में अपने मुख्यमंत्रियों को बदल दिया है और ऐसे में बीजेपी की तरव से ये बड़ा बदलाद जो है वो लगाता किया जा रहा है और ऐसे में छे महीने तीन राज्य بीजेपी ने जहां-जह मुख्यमंत्री बदले हैं उन में उत्राखंड शामिल है, कनातक शामिल है और अब गुझराद भी शामिल हो गया है को भी कुछ महीने बाद ही खता का पुष्कर सिंगधामी को उत्राखन का नया मुख्यमंत्री बना दिया गया था अगर बात कनातक की कर ली जाए तो कनातक में भी पिछले काफी समय से जो है वो चर्चा चल रही थी कि यदियूरपा जो है अपने पद से स्तीफा दे सकते हैं हाला कि उन्होंने फिर स्तीफा दे दिया उनकी जगा भी बुमुई को मुख्यमंत्री बना दिया गया और उसके बाद अब गुजरात के मुख्यमंत्री ने भी कल अपने पद से स्तीफा दे दिया जिसके बाद आज गुजरात के नए मुख्यमंत्री चेहरे का जो है ऐलान हो जाएगा कौन मुख्यमंत्री बनने वाला है यह बात साफ हो जाएगी शाम तक कयास लगा जा रहा है के शाम तक साफ हो जाएगी हाला कि कई दाविदार है कई नाम जो है वो आगे चल रहे हैं उनमें मंसुत मंदाविया है नितिन पटेल ये बो नाम है जो अभी दाविदार की रेस में आगे चल रहे हैं लेकिन लगातार देखा जाए तो चुनाव काफी नजीक हैं अब कई राज़ों में और उसको देखते हुए बीजेपी ने 6 महीने के अंदर ये इतना बड़ा बदलाफ कर दिया है कि 6 महीने के अंदर 3 राज्यों में बीजेपी ने म मुख्यमंत्रियों को बदल दिया है अगर उत्राखंड की बात कर लिजा उत्राखंड में भी कुछ महीने के अंदर ही तीन मुख्यमंत्री चहरे जो हैं वो देखे गए और ऐसे में कनाटक में भी मुख्यमंत्री जो है बदले गए उसके बाद अब ये बारी गुजरात की है हाला कि गुजरात कब नया मुख्य मंत्री का चहरा कौन होने वाला है ये तस्वीर शाम तक साफ हो जाएगी तो ऐसे में गुजरात में विधानसवा चुनाव से लगभग 15 महीने पहले ही श्वनिवार को यानि की कर राज्चे के मुख्य मंत्री ने अपने पत से स्तीफा दे दिया था चलिए बीजेपी प्रवक्ता अश्वनि शाही हमाँ साथ जुड़ चुके हैं अश्वनि जी सबसे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आपका नियूस वर्ल इंडिया पर ज़न्यवाद अश्वनि जी देखे अच्छे महिने और तीन राज्जे बीजेपी जो है वो अपने मुख्य मंत्री जो है बदलती नजर आ रहे हैं आकर इसके पीछे वज़ा क्या है यह दिखे पार्टी एक लोगतांत्रिक पार्टी है बारती जन्सा पार्टी और भारती जन्सा पार्टी में या पेटी के परिवार में आंतरिक पदलाओं को होते रहते हैं जी वहाँ पर हो सकता है हमारे मामनी रुपानी जी को कुछ और बड़ी जिमेंदारी पार्टी देना चाहती हो इस होजे से वहाँ पर रटाये गया जी बिलकुल अश्वनी जी लेकिन देखिए जिस तरह से उत्राखंड की बात कर ली जाया जी बात कर ली जाये पहले ऐसी कोई जानकारी नहीं थी कैसा कुछ होने वाला है रेकिन अचानक से ऐसा क्या हो गया पार्टी में कि इतना बड़ा बड़ाव करने की ज़रुद पड़ गई देखिए यह सब चीजे मैंने पहले वी बी कहा जिए कि पार्टी का ज़रूरी मामला होता है कॉछ ज़रूरी नहीं करें अजरी नेशनोह पैसलह हो सकता है सब्ली को भुन को नए ययोर्म यिम्मेदारी हों त coffin मेरी बहुत हमस्ट फु? लेकिन अश्वनी जी लेकिन अकसर चुनाव से पहले ही ऐसा क्यूं किया जाता है क्या उस चेहरे पर चुनाव नहीं लड़ना है इसलिए पार्टी इतना बड़ा बदलाव करती है अगर आप से तवाल को हम चुनाव से जोड़ कर देखे तो यहां तो चुनाव हर पार्टी नहीं रहते हैं जी कई जो है करें कि परिवस्टल महां हो रहा है तो को नहीं आ रहा है यहां कारे करेंगी और भान्य रुपाने जी को कौन की जगभ दी जा रही है यह देखती है और समझती है और अकसर बाद में ऐसा होता है कि पार्टी उस चेहरे को ही बदल देती है को कहीं नहीं मिला उसको मीडिया को भी मसाला चाहिए वह भी नहीं मिला कया सब्सक्राइब कर्मियों की मुक्समंत्री अधितिनार्टी अभी भी वही है बिल्कुल आइस में नहीं मिला चाहूंगा प्रेक्स से बड़ी पार्टी होती है और कभी भी इसके चेहरे पर चुनावती लड़ा जाता है वो रहता है लेकिन हमारे नेता माननी अमिस्ता जी माननी नरेल मोदी जी माननी जेपी नड़ा साथ ये लोग चेहरे हैं योगी साथ चेहरे हैं अधिवाश चिंचोहां जी चेहरे हैं ये सब चेहरों की कमी नहीं है हमारे यहां चेहरों की बहुत लंबी प्रेश है यह चिंसा करें जो मुलाइन सीम यादो एंग संस की जो पार्टी है यादो महासबा मायवती एंग प्राइबेट इनके जो है उनको उसे बदल दिया जाता है उत्राखन की बात कर लिजाए और कनातर की बात कर लिजाए गुजरात में भी यह हुआ कारेकाल भी पूरा नहीं हो पाता और इतना बड़ा बदलाफ कर दिया जाता है लेकिन अश्वनी जी अगर जनता की नाराज़ी नहीं है कोई बात नहीं है फिर ऐसा क्या हुआ के उत्राखन में कुछ महीने के अंदर ही तीन मुख्यमंत्री के चेहरे देखने को मिल गए कहा जनता की नाराज़ी है जनता की नाराज़ी दिखती है पांच सालों में एक सान जनता अगर खुश होती है तो हमको रखती है नाखुश होती है तो हकाती है लेकिन फिलहाल भारत वर्श्चे सबसे जादा राजियों में जनता ने हमको आसिरवाद दिया है तो हमको जंता से नाराज़ी से कोई नहीं है, जंता का तो अशिरवाद मिल रहा है, जिनों से नहीं हम पढ़ रहे हैं, अभी नियरे से चुनाओं हम देखेंगे, हमको लोगों ने जो है, परकी मंगाल में तीन से सबस्ता से कहुँचा दिया, यह जंता का अशिरवाद है, ब राज़ो में मुख्यमंत्री पत का जो चहरा है, वो बदल चुकी है, और ऐसे में अब गुजरात का नया मुख्यमंत्री कौन बनने वाला है, यह शाम तक तस्वीर जो है, वो साफ हो जाएगी, वीजेपी के चार मुख्यमंत्रियों ने स्तीफा जो है, वो दे दिया पिछ बैठक होने वाली है, उसके बाद तस्वीर जो है, शाम तक साफ हो सकती है कि कुजरात के मुख्यमंत्री अब नए कौन बनने वाले हैं, हाला कि विधायक दल की बैठक में इसका फैसला कर लिया जाएगा, इसी के साथ पिलाक लेतना ही है, आप देखते रहिए, निउस वर इनल इंटिया.